कहा जाता है कि ऊपर वाले ने ना औरत को बड़ी फुर्सत से बनाया है, लेकिन उसकी लाइफ में ना फुर्सत लिखना ही भूल गया, फिर चाहे वो प्रोफेशनली एक्टिव हो या फिर हाउसवाइफ हो। मैरिज होने के बाद और मदर बनने के बाद जो फीमेल्स होती है ना, वो एक के बाद एक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को जगल ही करती रहती है और फुर्सत क्या होता है उसका मतलब उनको याद ही नहीं रहता। अब जो फीमेल्स प्रोफेशनली एक्टिव होती है ना, उनके एफर्ट्स तो ना क्लियरली विजिबल होते हैं कि वो क्या क्या कर रही हैं, लेकिन जो हाउसवाइफ होती हैं, स्टे एट होम मॉम्स होती हैं, उनके जो एफर्ट्स होते हैं ना वो मोस्टली इग्नोर कर दिए जाते हैं, जबकि वो बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि घर को मैनेज करना और बाकी सारे अपने कामों को ज़्यादा अच्छे से कर पाए उसमें उनको सपोर्ट करना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा रही होती हैं। लेकिन सबको ये लगता है कि ये घर पे ही तो रहती है, ऐसा कौन सा बड़ा काम कर रही है, सबकी थोड़ी बहुत हेल्प कर दी तो क्या फ़र्क पड़ता है, घर के थोड़े बहुत काम कर लिए तो क्या फ़र्क पड़ता है, इन्होंने तो घर पे ही रहना है और सारा दिन आराम करना है। और जबकि ये ना बिल्कुल गलत है, क्योंकि आफ्टर मैरिज और मदर बनने के बाद जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऐड होती है ना, जो शोल्डर्स पे आ जाती हैं फीमेल्स के, वो ऐसी होती हैं कि वो एक के बाद एक कितने ही काम करती चली जाए ना, लेकिन उनको जो वो काम दिख रहे हैं घर पर रहकर भी वो बिल्कुल ख़त्म नहीं होते। और अगर वो रेस्ट भी कर रही होती है ना तो भी उनके माइंड में यही चलता रहता है कि अब क्या काम करना है, अब किसके आने का टाइम हो गया, अब किसको क्या प्रोवाइड करना है। और जब हम वर्क फ्रंट पे एक्टिव होते हैं ना, वहाँ से तो हमें फिर भी कभी ना कभी छुट्टी मिलती रहती है, लेकिन ये जो फैमिली वाली रिस्पॉन्सिबिलिटी, बच्चों वाली जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ना, उससे कभी भी छुट्टी नहीं मिलती। यानी कि ये ऐसी जॉब है जो 24/7 और फुल लाइफ टाइम के लिए चलती है। हाय, कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर शिखा और आज के वीडियो में मैं आपके साथ ना कुछ ऐसे टिप्स शेयर करने वाली हूं जिनको फॉलो करके आप ना एक स्मार्ट और प्रोडक्टिव हाउसवाइफ बन सकते हो, जो अपने घर के काम को तो beautifully manage करती ही करती है, साथ ही साथ अपनी पर्सनल ग्रोथ पे भी ध्यान देती है। मगर वीडियो शुरू करने से पहले इनकेस आपने मेरी ये शक्ल आज पहली बार देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना। मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करके हमें हमारे हायर सेल्फ से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। So without any further delay let's begin. तो एक स्मार्ट हाउसवाइफ बनने के लिए जो सबसे पहला काम आपको करना है ना, वो ये है कि आप जो काम कर रहे हो ना, आपको उससे और ज़्यादा काम करने हैं। अब आप कहोगे ये कैसे, पहले ही इतने सारे काम हैं जो ख़त्म नहीं होते, टाइम नहीं निकलता, तो और ज़्यादा काम क्यों करें? तो इसका मतलब ये है, ज़्यादा काम करने का मतलब ये है कि हमने ना अपने स्कोप को ब्रॉडन करना है। हमने ना लिमिटेड कर लिया होता है अपने स्कोप को घर रहकर सिर्फ घर के कामों तक, सिर्फ हम घर के कामों में उलझे रहते हैं, जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनके कामों में, उनकी हेल्प करने में उलझे रहते हैं। लेकिन हमको क्या करना है कि हमको स्कोप को बढ़ाना है, यानी कुछ ना कुछ घर के कामों के अलावा भी करने के लिए टाइम निकालना है। और वो नए काम करने क्या हमने, वो जो कि हमारी पर्सनल ग्रोथ में हमको सपोर्ट करते हों, जो कि हमें हमारी वैल्यू को इंक्रीज़ करने में हेल्प करें। मतलब कोई आर्ट न्यू सीख सकते हो, कोई नई लैंग्वेज सीख सकते हो, या फिर स्टडीज़ अगर इनकम्प्लीट रह गई हैं तो उनको फिर से कंटिन्यू कर सकते हो, कुछ नई स्टडीज़ में एनरोल कर सकते हो, नई लैंग्वेजेस सीख सकते हो, या फिर घर से ही किसी तरह का बिजनेस या फिर पार्ट टाइम जॉब जो है वो आप स्टार्ट कर सकते हो। क्योंकि जितना आप अपने स्कोप को ब्रॉडन करोगे ना, एक तरह के टास्क के हमेशा रूटीन में नहीं करते रहोगे, उतना ज़्यादा आप अपनी पर्सनालिटी को निखार पाओगे, उतने ज़्यादा आप पहले से स्मार्ट होते जाओगे।
अब नेक्स्ट जो हमें करना है एक स्मार्ट housewife बनने के लिए वो ये है कि हमको ना अपने डे का स्केड्यूल अपने अकॉर्डिंगली प्रिपेयर करना है। हमारा स्केड्यूल ऐसा नहीं होना चाहिए कि बच्चे को इतने बजे स्कूल जाना है इसलिए मुझे इतने बजे उठना है, हस्बैंड को इतने बजे टिफ़िन रेडी करके देना है इसलिए मुझे इतने बजे तक ये काम कर लेना है। हमको अपना एक स्केड्यूल बनाना है, फिर उसमें हमने फिट करनी है बाकी की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। जैसे कि मुझे सुबह इतने बजे उठना है, उसके बाद मुझे ये वाला काम करना है, फिर उसके बाद मुझे ये वाला काम करना है। जब हम अपने पॉइंट ऑफ व्यू से एक डे का स्केड्यूल बनाएंगे ना, तो उससे क्या होगा कि कई बार ना हमको थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा, हम टाइम बचा लेंगे और हम ज़्यादा अच्छे से टाइम को मैनेज कर पाएंगे। क्योंकि जब हम घर पे रहते हैं ना तो हम टाइम की उतनी वैल्यू नहीं करते। हमको ये लगता है कि हम घर पे ही तो हैं, कोई बात नहीं, ये काम अभी नहीं हो रहा, अभी ये काम छोड़ देते हैं बीच में, इसको फिर कर लेंगे। हमको ना अपना स्केड्यूल बनाना है, आप प्रायोरिटाइज़ करने हैं। हमको घर रहते हैं तो भी हमको देखना है कौन से काम है जो आज के दिन में करने ज़रूरी हैं और कौन से काम हैं जो करने ज़रूरी नहीं हैं। क्योंकि अगर हम टाइम को मैनेज नहीं करेंगे ना तो फिर वही होगा कि सुबह से लेकर रात तक आप बिजी रहोगे, एक के बाद एक के बाद काम करते भी चले जाओगे, लेकिन जब रात को सोने पहुंचोगे ना तो फिर यही लगेगा कि अभी तो इतने सारे काम और हैं, कल सुबह उठते फिर बहुत सारे काम करने हैं। तो क्या काम करने हैं, जब हम उनको लिखा करेंगे ना डेली, तो हम ज़्यादा मेंटली फ्री होकर रिलैक्स माइंड से ज़्यादा प्रोडक्टिव होकर उन कामों को कर पाएंगे, जिससे कि घर की जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं ना हम उनको टाइमली फिनिश करके अपने लिए टाइम निकाल पाएंगे। अब हम ना जब टाइम को मैनेज करना सीख जाएंगे तो ऑब्वियसली हमको बहुत सारा फ्री टाइम भी मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर हम एक स्मार्ट housewife बनना चाहते हैं ना तो हमको अपने उस फ्री टाइम में हम क्या कर रहे हैं इस चीज़ पे भी ध्यान देना होगा। क्योंकि मोस्टली housewives ना अपने आप को बिजी इसलिए रखती हैं घर के कामों में कि उनको लगता है कि जब हम फ्री बैठेंगे तो हम क्या करेंगे। या तो वो सास बहू के सीरियल्स देखते हैं जिससे कि माइंड में और नेगेटिविटी आ जाती है, या फिर वो बोर होती हैं, या फिर उनके माइंड में अलग अलग तरह की नेगेटिव या फिर ओवर थिंकिंग करनी शुरू हो जाती हैं। कई बार वो सेल्फ पिटी में भी चली जाती हैं कि मैं बेचारी घर रहती हूँ सारा दिन, मेरे साथ मेरे पास कोई नहीं आता, मैं कहाँ पर जाऊँ, मैं तो ऐसे ही रह गई, मैं तो कुछ नहीं कर पाई। इस तरह के थॉट्स उनके माइंड में आने शुरू हो जाते हैं। इस वजह से वो अपने आप को ज़बरदस्ती कहीं ना कहीं बिजी रखती हैं। तो अगर हम एक स्मार्ट housewife बनना चाहते हैं ना तो हमको अपने फ्री टाइम को ना अपने फेवर में यूटिलाइज़ करना है। कुछ अच्छी बुक्स पढ़ें, अपनी लाइफ को एनालाइज करें, खुद के साथ कनेक्ट होने की कोशिश करें, मेरी क्या पसंद है, क्या मेरी नापसंद है, मैं लाइफ में मेरे क्या ड्रीम्स हैं, क्या गोल्स हैं, उनके बारे में हम सोचें, उनको हम लिखना शुरू करें। क्योंकि जब तक हम ये डिसाइड ही नहीं करेंगे कि हम अपनी लाइफ से हम क्या चाहते हैं, तब तक हम उनके ऊपर वर्क भी नहीं करेंगे ना। तो ओवर थिंकिंग की जगह हम अपनी लाइफ को एनालाइज करना लग जाएं कि हमको अपनी पर्सनालिटी में और क्या इंप्रूवमेंट्स करनी है, मैं अपनी लाइफ को और कैसे बेटर तरीके से इंप्रूव कर सकती हूँ। क्योंकि जितना हम नेगेटिव इन्फॉर्मेशन अपने माइंड में फीड करेंगे और जितनी हम नेगेटिव सेल्फ टॉक और ओवर थिंकिंग में जाएंगे ना, उतनी हमारी पर्सनालिटी जो है वो नेगेटिव होती चली जाएगी, क्योंकि वो जो थॉट्स है ना वो हमारे माइंड को टेक ओवर कर लेंगे। और जब हमारे माइंड को वो टेक ओवर करके हमारी पर्सनालिटी को नेगेटिव बना देंगे ना, तो हमारे घर के बाकी सारे मेंबर्स, हम चाहे उनके लिए कितना ही काम कर रहे हों, हमको रेजिस्ट करना शुरू कर देंगे, हमारी किसी भी एफर्ट की किसी भी तरह की कोई वैल्यू नहीं करेंगे।
तो हमको अपने माइंडसेट को पॉजिटिव रखना है, तो उसके लिए हमें कभी भी नेगेटिव ओवर थिंकिंग में नहीं जाना। अब जो प्रोफेशनली एक्टिव फीमेल्स होती है ना, जो घर से बाहर निकलती हैं जॉब के लिए, बिजनेस के लिए, वो अपनी तरफ ना बहुत ध्यान देती हैं, अपनी पर्सनालिटी की तरफ, अपने लुक्स की तरफ। अच्छे से तैयार होती हैं वो डेली, अच्छे से कॉम करती हैं और फिर बाहर निकलती है। लेकिन कई बार जो housewife होती है ना, वो इस चीज़ को इग्नोर कर देती है। क्यों? क्योंकि हमारे माइंड में हमेशा से ये है कि या तो सजना है मुझे सजना के लिए या फिर किसी पार्टी के लिए। तो इस थॉट को ख़त्म करके ना हमको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि सजना है मुझे खुद के लिए। क्योंकि जब हम अपनी केयर नहीं कर रहे होते ना कि हम कैसे दिख रहे हैं, खुद अच्छे नहीं दिख रहे, यानी कि हम जब खुद को मिरर में देखते हैं तो हमको जो सामने मिरर में अपनी शक्ल दिख रही होती है ना, वो बिल्कुल पसंद नहीं आती। तो हम फिर नेगेटिव सोचना शुरू कर देते हैं कि ओ मैं तो housewife हूँ, मैं तो सारा दिन घर रहती हूँ, देखो मेरी घर में रह के क्या हालत हो गई है। कई बार तो अपनी ग्रूमिंग को कुछ फीमेल्स इतना इग्नोर कर देती है ना कि वो सारा दिन नाइट सूट में घूमती हैं और इवन कई बार वो अपने कॉम भी नहीं करती हैं सारा दिन, उनको ये भी नहीं याद रहता, इतना बिजी रहती हैं वो घर के कामों में। तो हमको जब हम सुबह फ्रेशन अप हों, नहा लेना, तो थोड़ा सा पाँच दस मिनट अपने लुक्स पे डिवोट कर देने चाहिए। हल्का सा काजल लगा लो, हल्की सी लिपस्टिक या लिप बाम लगा लो, बालों को अच्छे से कॉम कर लो। आजकल बहुत अच्छे अच्छे कंफर्टेबल क्लोथिंग ऐसी भी आती है जो कि हम घर में पहनकर कंफर्टेबल भी रह सकते हैं और स्मार्ट भी दिख सकते हैं। ये नहीं सोचना हमने कि मैंने तो सारा दिन घर पे ही रहना है, मुझे किसने देखना है, मुझे क्या करना है तैयार होके। तैयार का मतलब इतना नहीं जितने सास बहू के सीरियल में वो साड़ी पहनकर ही सो रही होती है, साड़ी पहनकर फुल ज्वेलरी फुल मेकअप करके घूम रही होती है। मतलब इतना कि जब हम मिरर में देखें तो हमको ये ना लगे कि ये मेरी हालत क्या हो चुकी है घर में रह रहकर। और वैसे भी ये फीमेल्स की पर्सनालिटी का पार्ट होता है कि जब हम अच्छे से तैयार होते हैं ना, जब हम खुद को देखते हैं अच्छे से तैयार हुआ हुआ, तो हमारा माइंड जो है ना वो बहुत हैप्पी हैप्पी हो जाता है, जिससे कि जो हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं ना वो भी हैप्पी हैप्पी रहते हैं। सिमिलरली हमें अपनी हेल्थ और फिटनेस का भी ध्यान रखना है, क्योंकि हो सकता है कि आज आपको लग रहा हो कि मैं कुछ भी खा लूँ, कभी भी खा लूँ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। क्योंकि लेटर एज में क्या होगा कि जैसे जैसे एज बढ़ेगी हमारा जो स्टेमिना है वो कम होता चला जाएगा, हमारी हेल्थ जो होती है वो डाउन होती चली जाती है। तो उस टाइम पे क्या होता है कि जो हमने आज अपनी हेल्थ और फिटनेस पे फोकस किया है ना, वो उस टाइम पे जाकर काम आता है। तो इसीलिए फ्रूट्स खाते रहो, अपनी डाइट का ध्यान रखो, जंक जो है हमने नहीं खाना, ये नहीं कि जो मिल रहा है जो सामने आ रहा है वही हम खा रहे हैं, जितना भी खा रहे हैं या फिर खा ही नहीं रहे हैं, मील्स को स्किप कर रहे हैं। जब थक जाओ तो रेस्ट कर लेना चाहिए, जब प्यास लगे तो पानी पी लेना चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि पहले ये काम निपटा लूँ उसके बाद पानी पीऊँगी। भूख लगी हो तो पहले खुद बैठकर खाना खा लेना चाहिए। अपनी हेल्थ और अपनी फिटनेस का हम जितने अच्छे से ध्यान रखेंगे ना, उतना ही हम अपने फैमिली मेम्बर्स को भी ज़्यादा अच्छे से सपोर्ट कर पाएंगे, उनकी भी ज़्यादा अच्छे से केयर कर पाएंगे और एक स्मार्ट housewife बन पाएंगे। अब जो housewife है ना, वो रहती तो घर के अंदर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है उसकी उनको बिल्कुल ही खबर ना हो। उनको ना अपडेटेड रहना चाहिए कि क्या नई टेक्नोलॉजी आ रही है, क्या मार्केट में नया आया है, क्या न्यूज़ है, वर्ल्ड में क्या चल रहा है। थोड़ी बहुत उसकी इन्फॉर्मेशन भी होनी चाहिए ताकि जो हमारी थिंकिंग है वो लिमिटेड ना रह जाए, वो और एक्सपैंड हो सके।
अपडेटेड रहने के लिए ना हम अपने बच्चों को भी पढ़ा सकते हैं, क्योंकि हमारे टाइम में और अब के टाइम में ना सिलेबस में काफ़ी चेंजेस आ जाते हैं, पैटर्न्स चेंज हो जाते हैं। तो अगर हम उनको पढ़ाएंगे ना तो भी हम अपडेटेड रहेंगे स्टडी से, क्या नया नया ऐड हुआ है, क्या नया नया आज के बच्चे सीख रहे हैं, वो हम साथ के साथ सीख पाएंगे, जिससे कि हम एक स्मार्ट हाउसवाइफ बन पाएंगे। और कल को जो बच्चे हैं ना वो किसी भी बात पे अपनी मम्मी को ये नहीं बोल पाएंगे कि मम्मी आप तो सारा दिन घर के अंदर रहते हो, आपको क्या पता कि बाहर क्या चल रहा है। अब ऐसे ही जब हम प्रोफेशनली एक्टिव होते हैं ना, हम वर्क प्लेस पे जाते हैं तो वहाँ पर हमको कलीग्स मिलते हैं, हमारा एक सर्कल बनता है। लेकिन जब हम एक हाउसवाइफ होते हैं तो हम घर पर रहते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम्स, तो हमारा कई बार जो फ्रेंड सर्कल होता है ना वो छूट जाता है। तो इसलिए अगर हम हाउसवाइफ भी हैं ना तो भी हमको अपनी फ्रेंड्स को नहीं भूलना। कोशिश करनी है कि हम अपनी फ्रेंड्स का एक ग्रुप ऐसा हो जिनसे हम कभी-कभी मिलते रहें, उनसे बातचीत करते रहें। और दोनों तरह की फ्रेंड्स होने चाहिए, जो प्रोफेशनली एक्टिव हैं वो भी और जो हाउसवाइफ हैं वो भी, ताकि और उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, वो क्या नया कर रही हैं, हम उनसे इंस्पिरेशन ले सकें। क्योंकि हम सिर्फ किताबों से ही नहीं सीखते, हम अपने आसपास के लोगों से भी कई नई चीज़ें सीखते हैं। तो जब हम उनको ऑब्जर्व करें कि वो कैसे अपने टाइम को मैनेज करती हैं, कैसे वो अपनी केयर पे टाइम लगाती हैं, तो हम उनसे कई चीज़ें ऐसी सीख सकते हैं जो कि हमारी पर्सनल ग्रोथ में भी हमें सपोर्ट करेंगी और हम भी एक स्मार्ट हाउसवाइफ बन पाएंगे। अब पहले तो ये होता था कि जो लोग जॉब करती हैं वो वर्किंग वुमेन है और जो घर पे रहती हैं वो हाउसवाइफ है। लेकिन जब से ये कोविड की सिचुएशन आई है तो मोस्टली जो फीमेल्स हैं उनके जो ऑफिस हैं वो घर पर शिफ्ट हो गए हैं। जैसे कि मैं भी आजकल वर्क फ्रॉम होम ही कर रही हूँ, तो यानी कि मैं एक हाउसवाइफ हूँ जो कि घर से ही प्रोफेशनली एक्टिव है। और क्योंकि डिजिटल एज चल रही है तो ऐसे बहुत से ऑप्शंस हैं जिससे कि हम घर बैठे थोड़ी बहुत अर्निंग भी कर सकते हैं। क्योंकि जब हम फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होते हैं ना, थोड़ा बहुत हम अर्न करना शुरू करते हैं तो उससे एक अलग तरह की सेल्फ सेटिस्फैक्शन आती है, एक अंदर से अपने आप को लेकर ना एक खुशी सी फील होती है। तो इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम एक हाउसवाइफ होने के साथ साथ ना थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं प्रोफेशनली भी एक्टिव हों। इसके लिए ना आजकल बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो इस पर अगर आप डिटेल वीडियो चाहते हो ना कि work from home option housewives के लिए, तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब इसी के साथ ना अगर हम हाउसवाइफ हैं और हम प्रोफेशनली एक्टिव भी नहीं हैं ना, फिर भी हमें अपने आप की वैल्यू करनी है। क्योंकि ऐसा नहीं होता कि जो प्रोफेशनली एक्टिव होती है उनकी लाइफ ज़्यादा अच्छी होती है या फिर जो हाउसवाइफ्स होती है उनकी लाइफ ज़्यादा अच्छी होती है। सबकी लाइफ के ना अपने अपने अलग अलग तरह के चैलेंजेस होते हैं। तो अगर हमने डिसीजन लिया है हाउसवाइफ बनने का तो हमको उसमें खुश रहना चाहिए, क्योंकि लाइफ का मतलब सिर्फ करियर बनाना या फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाना नहीं होता। लाइफ का मतलब होता है लाइफ को जो हमें मिली है उसको एंजॉय करना। जितना हम बाकी रिश्तों का ध्यान रखते हैं ना, उतना ही ज़्यादा हम हमारे साथ जो रिश्ता है उसका भी ध्यान रखें। तो अगर किसी वजह से हम प्रोफेशनली एक्टिव होना चाहते हैं बट नहीं हो पा रहे हैं, कोई नहीं ध्यान दे रहा है, तो हमें कोशिश करते रहना चाहिए अलग अलग तरीके से। क्या पता कब सिचुएशंस हमारी फेवर में आ जाए, तो हमें उसकी तैयारी करते रहना चाहिए। और अगर हम चाहते ही नहीं हैं प्रोफेशनली एक्टिव होना, तो हमको किसी और के साथ कंपेयर करके अपनी वैल्यू को कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि जब हम खुद की वैल्यू को समझते हैं ना तो ही बाकी सब हमारी वैल्यू को समझते हैं और हमारी रिस्पेक्ट भी करते हैं, और तो हम असल में एक स्मार्ट हाउसवाइफ बनते हैं। ऑल इन ऑल एक स्मार्ट हाउसवाइफ वो होती है जो घर के कामों को तो अच्छे से मैनेज करती ही करती है, अपनी ग्रोथ पे भी फोकस करती है और किसी और की लाइफ के साथ खुद को कभी भी कंपेयर नहीं करती। तो अगर वीडियो पसंद आया है ना तो लाइक करके मुझे भी बता देना और इसको अपनी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।